गुड मॉर्निंग क्लास टू के बच्चों, आप लोग कैसे हो? आज हम आपके क्लास टू की व्याकरण का पहला पाठ पढ़ेंगे, जो इस प्रकार है। चलिए स्टार्ट करते हैं, शुरुआत करते हैं। चैप्टर का नाम है भाषा और व्याकरण। विचारों की अभिव्यक्ति भाषा के द्वारा संभव है। विचार का अर्थ होता है जो भी हम एक दूसरे से बात करते हैं, जैसे हम ही आपसे बात कर रहे हैं तो हम अपना विचार बता रहे हैं भाषा के बारे में, तो यह हुआ आपका विचार। तो अगर हम बोलेंगे नहीं, अपने विचार व्यक्त ही नहीं करेंगे तो कैसे संभव है कि हमारी बात कोई समझेगा? तो यह भाषा के माध्यम से ही होगा किसी भी हाल में। भाषा, लैंग्वेज, केवल मनुष्य ही नहीं, एक मनुष्य ही नहीं, एक ऐसा प्राणी है जो अपने मन के भावों का आदान प्रदान कर सकता है। भावों का यह आदान प्रदान भाषा के द्वारा ही होता है। हम लोग हैं, एक हम ही लोग हैं जो बोली बोल सकते हैं, लैंग्वेज को बोल सकते हैं, भाषा को बोल सकते हैं एक दूसरे के साथ, अपने फैमिली के साथ, परिवार के साथ, माता पिता, दोस्तों के साथ, आस पास पड़ोस जो भी हो, तो मनुष्य ही भाषा का प्रयोग कर सकता है। और यह बातचीत, आदान प्रदान, आदान का अर्थ होता है लेना और प्रदान का अर्थ होता है देना। तो हम अपनी कोई भी बात करते हैं, लेते हैं या देते हैं, जो भी हो, तो भाषा के द्वारा ही संभव है। इसी के द्वारा, भाषा के द्वारा ही मनुष्य, मानव व्यक्ति अपने मन की बातों को दूसरे के समक्ष प्रकट करता है तो दूसरे की बातों को स्वयं समझता है। आप अपने चित्र में देखिए, अपने पुस्तक के चित्र में कैसे एक सब्जी वाले से एक इंसान, एक व्यक्ति पूछ रहा है, भाव पूछ रहा है। जैसे अमूमन आप गए होंगे कभी अपने मम्मी पापा के साथ बाज़ार, तो आप देखे होंगे कि आपके मम्मी पापा सब्जी वाले से, फल वाले से या किसी भी ज़रूरतमंद दुकान पर पूछते हैं कि भैया ये कैसे किलो है या कैसे मिलता है, इसका दाम क्या है, इसका रेट क्या है। तो हम पूछे, वह सामने वाला जो व्यक्ति है उस चीज़ को समझा और उसने उसका दाम बताया हमको। फिर उसके बाद हम लोग लेन देन की प्रक्रिया स्टार्ट करते हैं, शुरू करते हैं। और, और भाषा के द्वारा हम अपनी पढ़ाई करते हैं, लिखाई करते हैं, आदि कार्यों को करते हैं।
जिस माध्यम के द्वारा हम अपने मन के भावों तथा विचारों का आदान प्रदान करते हैं, उसे भाषा कहते हैं। अपने मन, यानी मन की जो भी बात है, हम उसको प्रकट करते हैं। जैसे आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप बोले कि हाँ ये चीज़ हमको समझ में नहीं आया तो आप जब बोले और जिससे आपको इस बात को समझनी है उससे बोले तो उसने फिर से आपको समझाया बोल करके, ठीक है, तो आपको समझ में आ गया। तो यही हुआ मन के भावों का, विचारों का आदान प्रदान। भाषा के दो रूप होते हैं, मुख्यतः दो रूप होते हैं, वैसे तो तीन भी होते हैं, पर महत्वपूर्णता प्राप्त है इन्हीं दोनों को, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। ओरल लैंग्वेज को हम मौखिक भाषा बोलते हैं। इसमें हम अपनी बात को दूसरों के समक्ष बोलकर प्रकट करते हैं। जैसे आपको भूख लगी है तो आप अपनी माताजी से, मम्मी से खाना मांगने जाओगे, बोलोगे मम्मी खाना दे दीजिए, तो ये तो आपने बोल के प्रकट किया, ठीक है। ऐसे ही आपको अपनी कक्षा में, अपने क्लास में कुछ क्वेश्चन समझ में नहीं आते हैं तो आप क्या करते हो, पूछते हो, अपना हैंड अप करते हो, उसके बाद पूछते हो कि आ, सर हमको ये समझ में नहीं आ रहा है, तो आपने बोल के यह बात को प्रकट की, तो ये आपकी क्या हुई, मौखिक भाषा जो हम बोल के प्रकट करते हैं, बोल के समझते हैं। दूसरा है लिखित भाषा। लिखित भाषा के अंदर हम अपने भावों को, विचारों को लिख कर बताते हैं, पेंसिल से, पेन से उसका प्रयोग करते हैं, उसको लिखते हैं। जैसे आप एग्ज़ाम में एग्ज़ाम देने जाते हो तो आपसे लिखित एग्ज़ाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, तो आप उस क्वेश्चन का आंसर कैसे देते हो, जैसे आप किस क्लास में पढ़ते हो तो आप बताओगे मैं कक्षा दो में पढ़ता हूँ। तो इसको आपने अपने भाषा में लिखा, हिंदी भाषा में लिखा कि मैं कक्षा दो में पढ़ता हूँ, तो ये आपकी लिखित भाषा हुई, ठीक है। सांकेतिक भाषा। लिखित भाषा भाषा का वह रूप है जिसके द्वारा हम अपने विचारों को लिखकर प्रकट करते हैं, समझिए। जैसे पत्र, पुस्तकें तथा समाचार आदि भाषा के लिखित रूप हैं। पत्र, चिट्ठी, लेटर आप जानते ही होंगे, हम लोग लिख करके अपना अप्लीकेशन देते हैं ना, अवकाश पत्र छुट्टी के लिए, वह हमारी लिखित भाषा है। पुस्तकें हम लिख कर के लिख कर के मतलब प्राप्त करते हैं, लिखा हुआ प्राप्त करते हैं, वह भी लिखित भाषा है। तथा समाचार, न्यूज़पेपर, यह भी लिखित भाषा का ही रूप है क्योंकि उसमें लिखा रहता है।
नेक्स्ट है सांकेतिक भाषा। क्या कभी आपने अपने मित्र को या किसी, फिर किसी को भी बिना कुछ कहे इशारे से बुलाया है? ठीक है, तो देखो अक्सर हम लोग क्या करते हैं कि जब बोलने का मन नहीं भी रहता है या बहुत हल्ला गुल्ला रहता है आसपास में या कोई इंसान हमसे बहुत दूर खड़ा रहता है तो हम पहले तो आवाज़ लगाते हैं, अगर वो आवाज़ से नहीं समझ में आता तो हमको, हम उसको इशारों से बुलाते हैं, अपने दोस्तों से हाथ से बुलाते हैं या सिर हिला करके बुलाते हैं। तो यह क्या हो गई, बिना कुछ बोले, मुँह नहीं खोलेंगे और इशारों से अपने हाथों से बुलाएँगे, तो वह उसकी आपकी सांकेतिक भाषा कहलाएगी। इस भाषा में हम अपने भाव और विचार इशारों के द्वारा प्रकट करते हैं, उसे हम सांकेतिक भाषा कहते हैं। ये हो गए भाषा के तीन रूप, कौन-कौन से? मौखिक, लिखित और सांकेतिक। लिपि, अब हम लिपि पे आते हैं। प्रत्येक भाषा को लिखने के लिए कुछ चिन्ह निश्चित किए गए हैं। इन चिन्हों के द्वारा ही कोई भाषा लिखी जाती है, या ये कहिए कि किसी भाषा के निर्धारित चिन्हों को लिखने की विधि या ढंग को ही लिपि कहते हैं। जैसे हमने छोटा अ लिखा, बड़ा अ लिखा, हमने एक वाक्य लिखा कि मेरा नाम जया है, तो वह हमारे लिखने का क्या ढंग हुआ। हमने अगर हिंदी में लिखा तो वह हमारी देवनागरी लिपि में है, और अगर हमने उसको इंग्लिश में लिखा तो वह हमारी रोमन लिपि में है। तो हम हिंदी में देवनागरी लिपि का प्रयोग करते हैं। तो हमने कुछ चिन्ह लिखे, हमने पेन चलाया, पेन चलाने के बाद हमने उसमें कुछ निशान बनाए, तो वह क्या हो गई, हमारी लिपि हो गई। हिंदी भाषा को देवनागरी लिपि में तथा अंग्रेजी भाषा को रोमन लिपि में लिखा जाता है। ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। व्याकरण। व्याकरण वह शास्त्र है जिसके माध्यम से भाषा के शुद्ध अथवा अशुद्ध रूप का ज्ञान होता है, हम उसे व्याकरण कहते हैं। शुद्ध अथवा अशुद्ध रूप का अर्थ ये हुआ कि किसी भी चीज़ को लिखने का तरीका, ढंग। अगर हम लड़का को लड़की लिखेंगे, मतलब हर्षई की मात, दीर्घई की मात्रा हम बढ़ा देते हैं तो वह लड़की हो जाएगी, पूरा जेंडर ही चेंज हो जाएगा। और अगर हम लड़का लिखे हैं, ठीक है, तो वो तो वो सही है। उसी प्रकार जैसे हमने लिखा किसी भी किसी भी चीज़ का मात, किसी भी चीज़ का वर्ड लिखा, शब्द लिखा और उसमें अगर मात्रा गलत कर दिया तो क्या हो गया, वह हमसे मिस्टेक हो गया। कैसा मिस्टेक? व्याकरण की दृष्टि से गलती हो गई। जैसे कि आप देखिए राम है, ठीक, तो राम में अगर हम मा अ की मात्रा हटा देते हैं तो वह राम तो पहले एक व्यक्ति का नाम हो सकता है, हमारे ईश्वर का नाम है, और अगर उस राम में हम आ की मात्रा हटाते हैं तो वह हो जाता है रम। रमना, रम का अर्थ होता है आप किसी भी काम में लगे रहना, मज़े रहना, जमे रहना। तो बिल्कुल बिल्कुल चेंज हो गया।
एक नाम हो गया और एक बिल्कुल क्रिया की तरफ अपना आ, मन कर दिया, ठीक है। तो बिना मात्रा के या बिना व्याकरण के हमारा जो है वह काम नहीं चल सकता है। किसी भी तरीके से हम शुद्ध रूप से बोलना लिखना नहीं सीख सकते हैं। इसीलिए हम व्याकरण शास्त्र को पढ़ते हैं कि हम शुद्ध रूप से बोलना, लिखना और पढ़ना सीखें। अगर हम कुछ भी गलत लिखते हैं तो हम अगर गलत लिखे हैं तो हम गलत बोलेंगे भी और हम गलत पढ़ेंगे भी। तो उस कमी को दूर करने के लिए हम व्याकरण का प्रयोग करते हैं और व्याकरण भाषा को सीखते हैं। व्याकरण के कई नियम होते हैं। इन नियमों से भाषा का शुद्ध प्रयोग करना आता है। संसार में अनेक भाषाएँ हैं, उन सब में, उन सब के अपने अपने व्याकरण हैं। भारतीय भाषाओं के भी अपने अपने व्याकरण हैं। किसी भी भाषा को सीखने के लिए व्याकरण का ज्ञान अति आवश्यक है। जैसे कि हमने पढ़ा उपर्युक्त कि हर भाषा का अपना अपना व्याकरण होता है। ए बी सी डी आप रोमन भाषा में जाइए तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे भी मात्रा बताई जाती है। ए किस चीज़ की मात्रा है, ई किस चीज़ की मात्रा है, आई किस चीज़ की मात्रा है। उसी प्रकार हमारे हिंदी में भी यह बताई जाती है कि स्वर आगे चल के मात्रा का प्रयोग, मात्रा बन जाते हैं और उनका प्रयोग हम व्यंजनों पे करके नए नए वाक्यों का, शब्दों का निर्माण करते हैं। तो ये हम किसमें सीखते हैं, किससे सीखते हैं, व्याकरण से सीखते हैं। तो बच्चों, आज आपका पाठ कंप्लीट हुआ, पूरा हुआ और यह पाठ यहीं समाप्त होता है। आपका एच डब्ल्यू है कि आपको इसका अभ्यास बनाने का प्रयास करना है, कोशिश करनी है। अगर आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी आती है तो आप प्लीज़ मुझे बताइए। आज के लिए बस इतना ही। अगले क्लास में हम इस पाठ का अभ्यास बताएंगे। चलिए, धन्यवाद।